जन्म थर्ड ईयर का मैं गायनकोलॉजी का नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करने जा रहा हूँ, फीटल डिस्ट्रेस। फीटल डिस्ट्रेस क्या है, इसके बारे में हम बात करेंगे। फीटल डिस्ट्रेस को यदि हम साधारण भाषा में कहें तो तनाव, मतलब कि भ्रूण जब तनाव की स्थिति में होता है तो उसको हम फीटल डिस्ट्रेस कहते हैं। गर्भ अवस्था के दौरान भ्रूण जब माँ के गर्भ में पल रहता है, पलता है, वैसी स्थिति में जब भ्रूण के ऊपर किसी भी प्रकार का दबाव हो, दबाव किसी भी प्रकार का हो सकता है, उसको हम लोग फीटल डिस्ट्रेस कहते हैं। और ये दबाव के बहुत से कारण हो सकते हैं। किसी भी कारण चलते बच्चा जो छोटा भ्रूण है वो दबाव में आ सकता है और दबाव में आने के बाद बच्चों को बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है, बच्चा का डेथ भी हो सकता है, बच्चा में किसी प्रकार का प्रॉब्लम भी आ सकता है। तो ऐसी स्थिति किस वजह से हो सकता है? फीटल डिस्ट्रेस होने के पीछे क्या कारण हो सकता है? एक तो बच्चा जो माँ से जुड़ा जुड़ता है तो उसको जोड़ने वाला जो कारक कारक होता है वो होता है अपरा, या जिसको हम लोग प्लेसेंटा बोलते हैं। बच्चा किससे जुड़ा होता है? माँ से। अपरा या प्लेसेंटा के द्वारा बच्चा माँ से जुड़ा होता है और अपरा वहीं जो है बच्चों को पोषक तत्व और ऑक्सीजन की सप्लाई देती है। जो अपरा होता है, जो प्लेसेंटा होता है, वहीं भ्रूण में बच्चों को ऑक्सीजन की सप्लाई, न्यूट्रिशन की सप्लाई देता है। यदि उसमें किसी भी प्रकार का कोई भी दिक्कत हो, अपरा या प्लेसेंटा में किसी भी किसी भी प्रकार की दिक्कत हो, उसका सीधा प्रभाव उस भ्रूण पर पड़ेगा, उस बच्चा पर पड़ेगा, जिसके चलते बच्चा स्ट्रेस में आ सकता है। दूसरी चीज, यदि बच्चा के गर्भ, माँ के गर्भ में यदि जुड़ा बच्चा पल रहे हो तो जुड़ा बच्चा पलते हो तो ऐसी स्थिति में भी फीटल डिस्ट्रेस होने की संभावना बढ़ जाती है। उस परिस्थिति में फीटल डिस्ट्रेस बढ़ने की संभावना इसलिए बढ़ जाती है क्योंकि दोनों का दोनों बच्चा को डिमांड यदि पूर्ण रूप से फुलफिल नहीं हो तो बच्चों में तनाव अपने आप आ जाती है। दूसरा चीज, जैसे डिलीवरी होनी चाहिए नौ नौ मंथ के बाद, अब उसके बीच में डिलीवरी होता है तो उसके चलते भी फीटल डिस्ट्रेस बढ़ जाता है। यदि माँ की उम्र पैंतीस साल से बहुत ज़्यादा हो तो उस स्थिति में भी बच्चों को फीटल डिस्ट्रेस की संभावना बढ़ जाती है। यदि जैसे डिलीवरी होनी चाहिए सैंतीस सप्ताह पर, यदि उसके बाद होता है, बहुत लेट हो जाता है, तो ऐसी परिस्थिति में भी बच्चों के ऊपर फीटल डिस्ट्रेस बढ़ जाता है। उसके साथ साथ माँ का यदि स्वास्थ्य स्तर अच्छा नहीं हो, जैसे माँ को डायबिटीज़ की शिकायत हो, दमा का शिकायत हो, एनीमिया की शिकायत हो, हाई बीपी की शिकायत हो, हाइपोथायराइडिज्म की शिकायत हो, तो ऐसी परिस्थिति में भी बच्चों को फीटल डिस्ट्रेस की संभावना बढ़ जाती है और बच्चों फीटल डिस्ट्रेस में चला आता है, बच्चों को तनाव अपने आप हो जाती है। दूसरा चीज प्रीक्लेम्पसिया, यदि माँ को प्रीक्लेम्पसिया की शिकायत आती है तो उसके चलते भी बच्चा फीटल डिस्ट्रेस में आता है। यदि एमनियोटिक फ्लूइड बहुत ज़्यादा हो या बहुत कम हो, उसके चलते भी फीटल डिस्ट्रेस बढ़ जाता है। गर्भ अवस्था के दौरान यदि ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा हो तो उसके चलते भी फीटल डिस्ट्रेस बढ़ने की संभावना बढ़ जाती है। यदि गर्भ अवस्था में इसके क्या क्या संकेत हो सकता है? यदि गर्भ की अवस्था में शिशु के हलचल पर हमेशा ध्यान रखना चाहिए। जैसे हम बार बार जाते हैं चेकअप कराने के लिए, तो ऐसी स्थिति में बच्चा का हार्ट साउंड, बच्चा का हार्ट रेट, ये सब चेकअप कराते रहना चाहिए। बच्चा का जो हलचल है, जो मूवमेंट है, वो चेकअप करवाते रहना चाहिए। उससे क्लियरली पता चलता है कि बच्चा का जो स्तर है, स्वास्थ्य स्तर है, वो कैसा है, बच्चा सही है, बच्चा सही है कि नहीं है, ये सब क्या सब क्लियरिफाई होते रहता है कि बच्चों में किसी भी प्रकार का कोई दिक्कत है, कोई परेशानी है, वो क्या होता है, वो क्लियर होते रहता है। और शिशु को जो हलचल है उसे सब डिसाइड हो जाता है कि बच्चा स्वस्थ है कि स्ट्रेस में है। दूसरा चीज़, जब डिलीवरी के बाद आप देखते हैं कि जब बच्चा बाहर आता है तो जो थैली होता है जिसमें एमनियोटिक फ्लूइड होता है, यदि एमनियोटिक फ्लूइड में यदि बच्चा का मल हो, मतलब माइकोनियम हो, तो उससे बच्चा फीटल डिस्ट्रेस में पड़ सकता है। क्योंकि यदि बच्चा, क्योंकि माइकोनी जो एमनियोटिक फ्लूइड होता है वो क्लियर होना चाहिए, उसमें किसी प्रकार के मल नहीं होना चाहिए, माइकोनियम नहीं होना चाहिए। यदि माइकोनियम है, यदि बच्चा उस माइकोनियम को खींच लिया है, अंदर खींच लिया है, तो उसको श्वास संबंधी समस्या हो सकता है। यदि माइकोनियम बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो तो उसके चलते भी बच्चा को समस्या आ सकता है, क्योंकि बच्चा क्या होता है उसी से अपना न्यूट्रिशन भी लेता है। दूसरा चीज़, यदि बच्चा का धड़कन 110, 100 बच्चा का बच्चा का दिल का जो धड़कन होता है एक सौ दस, एक सौ साठ के बीच होता है। यदि उससे बहुत ज़्यादा हो या उससे बहुत ज़्यादा कम हो तो उससे भी बच्चा क्या होता है, फीटल डिस्ट्रेस में आ सकता है। तो ऐसी सब परिस्थितियाँ होती है जहाँ बच्चा फीटल डिस्ट्रेस में संभावना क्या होता है, बढ़ जाता है। इन चीज़ों पर डिलीवरी के टाइमिंग में ध्यान रखना चाहिए कि बच्चा में किसी प्रकार की दिक्कत न हो और बार बार जो रेगुलर चेकअप होता है, चेकअप कराते रहना चाहिए ताकि बच्चा में किसी भी प्रकार की परेशानी न हो। Thank you. जन्म।